सो, क्या हाल है दोस्तों, आज हम वापस एक नई वीडियो के साथ और आज की वीडियो में हम बहुत ही एक स्पेशल चीज़ कवर करने वाले हैं कि गाना आपने बना लिया, सब कुछ कर लिया, बट उसको रिलीज़ कैसे करें, Spotify, Apple Music, Amazon Prime, इन पे कैसे डालें, आज हम इन्हीं सबको कवर करेंगे। आज हमारे साथ गुरुदेव पाजी जुड़ चुके हैं। सो क्या हाल है पाजी?
बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। आप सुनाइए।
जी, सो पाजी आप अपना थोड़ा सा पहले इंट्रोडक्शन दे दीजिए लोगों को।
तो हेलो गाइस, मेरा नाम है Gurudev the maker. I am the artist maker. किसी को भी आर्टिस्ट बनना हो, सिंगर, लिरिसिस्ट, म्यूजिक डायरेक्टर, वो अपने से मिल सकता है, आपको उस चीज़ में हेल्प करेंगे। लेकिन आज की जो वीडियो हम बनाने जा रहे हैं वो बनाने जा रहे हैं कि म्यूज़िक डिस्ट्रीब्यूशन, आप म्यूज़िक को डिस्ट्रीब्यूट कैसे कर सकते हैं, आप खुद का चैनल कैसे बना सकते हैं। केपी जैसे जैसे सवाल पूछता जाएगा हम उस चीज़ के जवाब देते जाएंगे।
जी जी। सो, पहली चीज़ यही है कि हमने गाना तो बना लिया, सब कुछ कर लिया, बट अब हम उसको रिलीज़ कैसे करें और कहाँ करें, ये मतलब हो जाता है। गाना तो चलो बना लिया, अब आ, इस टाइम पे बहुत लोग हैं जो गाने बना रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, है ना, बट अब गाना बन गया, अब हम उसको कैसे रिलीज़ करें, कैसे सब कुछ, वो आप बताओगे ज़रा?
जब हम गाना बना लेते हैं, कंप्लीट कर लेते हैं, उसका अगला प्रोसेस होता है कि गाने को रिलीज़ करना। अगर आपने बना के सिस्टम में ही रखना है तो उस चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं है। म्यूज़िक को इस इंटरनेट की दुनिया में डालना पड़ता है, उसे डालने के लिए आपको एक डिस्ट्रीब्यूटर चाहिए और डिस्ट्रीब्यूटर के लिए बहुत सारे डिस्ट्रीब्यूटर हैं जो कोई एनुअली लेता है, कोई मंथली लेता है, हर तरह की डिस्क्रिप्शन है उनकी ना। तो मैं चाहता हूँ कि मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि ये सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं, इनमें कोई पैसा नहीं लगता।
बिल्कुल ज
आपको एक डिस्ट्रीब्यूटर चाहिए, अगर आपको एक डिस्ट्रीब्यूटर नहीं मिल रहा तो मैं आपकी उसमें हेल्प करूँगा, मैं आपके गाने को डिस्ट्रीब्यूट करवा के दूंगा free of cost. Different different platform होते हैं जैसे कि Spotify, Gaana, Hungama, Jio, iTunes, मतलब हर जगह आपका गाना जाएगा।
जी। सो जैसे ये डिस्ट्रोकिड वगैरह होती हैं, वो एनुअल चार्ज करते हैं कुछ, है ना, सर्टन में।
देखो वो आपको हर साल आपको उन्होंने चार्ज करना ही करना है।
जी।
आपने डिस्क्रिप्शन ले रखी है उनकी, एक की ले रखी है, एक आर्टिस्ट, दो आर्टिस्ट, तीन आर्टिस्ट, वो आपको हर साल उनको पे करना ही पड़ेगा। अपना जो डिस्ट्रोकिड है वो अपना एनुअली चार्जेस तो ले रहा है, एनुअली चार्जेस में वो आपका गाना डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है और उसकी वो रॉयल्टी दिखा रहा है कि मैं नहीं ले रहा, ठीक है।
जी। जी।
अगर आपको देखा जाए ना, ना वो कोई प्लेसमेंट दे रहा है ना कुछ दे रहा है, तो आपको क्या करना है, आप उससे भी कर सकते हैं अगर आपकी पॉकेट अलाउ करती है और आप उसको उस मेंबरशिप को लें, अपना गाना वहाँ से डिस्ट्रीब्यूट करें। वो हर जगह हर प्लेटफॉर्म पे बनाता है, लेकिन वो आपको हर साल रिन्यू करना पड़ेगा। आप एक गाना कर रहे हैं, आप एक गाने के साथ में अगले साल फिर आपको रिन्यू करना पड़ेगा चेक करने के लिए। इससे अच्छा आपने एक गाना करना है, आप
ओके, सो आप कह रहे हो आप ये चीज़ फ्री करके दोगे, आप मतलब गाने का कोई ऐसा साल का चार्ज नहीं होगा।
हाँ फ्री करके देंगे, कोई चार्जेस नहीं, कोई चार्ज नहीं करेगा, बल्कि जो रेवेन्यू आएगा।
और वहाँ पे आई थिंक कुछ इंडियन platforms भी नहीं होते।
हाँ, वहाँ पे कुछ इंडियन प्लेटफॉर्म भी नहीं होते हैं, जैसे हंगामा इंडियन प्लेटफॉर्म है, वो नहीं देते, वो प्रोवाइड नहीं कराते, पर हम आपको सारे प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराएंगे।
ओके। वो सब वहाँ पे होते नहीं है। सही है, सही है। तो एक वहाँ पे रेवेन्यू का कैसे रहता है कि अगर
देखो रेवेन्यू डिफरेंट डिफरेंट है।
कि अगर आपने गाना बना तो लिया, उससे पैसे भी कैसे कमाने हैं, आज भैया हमको ये भी चीज़ बताएंगे।
देखो पैसा बहुत जगह से आता है। आप अगर सोच रहे हैं कि देखो सबसे पहला तो आता है यूट्यूब से ना।
जी जी।
आपने वो गाना किसको दिया, आपने किसी लेबल को दिया, आपने सेल कर दिया, या किसी लेबल को उसके राइट्स दे दिए। आपने अगर किसी को लेबल को नहीं दिया, आप खुद का अपना यूट्यूब चैनल बना सकते हैं।
जी।
अपने खुद के यूट्यूब चैनल पे आप गाना डालिए, उसके बाद उस गाने को डिस्ट्रीब्यूट करिए, वो सारे प्लेटफॉर्म पे जाएगा। यूट्यूब से तो रेवेन्यू आएगा ही आएगा, दूसरे प्लेटफॉर्म से भी रेवेन्यू आता है।
बिल्कुल।
डिफरेंट डिफरेंट रेवेन्यू है, एक पैसा से लेके छः पैसे तक पर स्ट्रीम का, हाँ पर स्ट्रीम का पैसा है, हर स्टोर का अलग अलग है।
बिल्कुल, हर अपना हर स्टोर का अलग-अलग हिसाब है।
वो डिस्ट्रीब्यूटर पैसा इकट्ठा करता है, वो डिस्ट्रीब्यूटर आपको पैसा देता है।
और इस टाइम पे वही डिस्ट्रीब्यूटर पाजी हैं। हाँ।
हाँ, आपके लिए मतलब वो है कि मैं आपको वो चीज़ें प्रोवाइड करा रहा हूँ और मैं कुछ नहीं, मैं आपसे कोई फीस नहीं ले रहा, लेकिन एक थोड़ा सा शेयर है जो भी कोई सेवेंटी थर्टी वो हर कंपनी लेती है।
हाँ। जी, वो तो हर कंपनी लेती है, पर वो उस उनसे तो अच्छी ही डील है ये। हाँ।
हाँ, पर यह है कि ना आप उनको जैसे फॉर एग्जांपल आप किसी से कर रहे हो, आप बाहर की कंपनी है, आप उनको फ़ोन नहीं कर सकते ना उनसे कर सकते हो, मेल के थ्रू सारा कुछ हो रहा है, गाने में इशू आ रखे हैं, आपको किसी समझ नहीं सकते उस चीज़ों को।
हाँ, लोक लोकल कॉन्टैक्ट होता नहीं, कोई दिक्कत आ रही है गाना अपलोड होने में जल जी, जी, जी।
हाँ, तो यहाँ पे लोग यहाँ लोकल है, यहाँ पे आप जब मर्जी फ़ोन करके आपको आपको उससे निजात दिया जाएगा उस परेशानी से जिससे जो आपको बीच में आ रही है आपके।
बिल्कुल, बिल्कुल। अब गाना रिलीज़ कहाँ करें कि अगर हमारे पास गाना कोई लेबल जैसे लोगों को होता है कि हम लेबल से गाना आए थोड़ा-सा एक अच्छा लेबल हो, क्या आप लेबल भी प्रोवाइड करते हैं गाना रिलीज़ करने के लिए लोगों को?
देखो फॉर एग्जांपल आपने गाना बना लिया ना और एक अच्छा ऑडियो बना रखा है और उसके लिए आपने मेरे को अपना आर्ट वर्क भी दे दिया, तो मैं आपको बता दूंगा ये ऑडियो इस इस लेबल से रिलीज़ हो रहा है, है ना।
जी। ओके।
जो लेबल अच्छी सी डील देगा वो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, ये लेबल ये डील दे रहा है।
अच्छा, तो आप लोगों को मतलब आपके पास अगर कोई आता है तो आप उनको लेबल भी देते हो कि ये, ये हमारे पास अवेलेब
हाँ जी, हाँ जी। अगर देखो अगर आपने अच्छा वीडियो बना रखा है, आप मैं इस इंडस्ट्री में आया इसलिए था, मुझे इतने साल हो गए, मुझे किसी ने हेल्प नहीं करी, तो फिर मैंने सोचा क्यों ना मैं उन सबकी हेल्प करूं, जैसे कि जो मैं रास्ता ढूंढते ढूंढते भटकते भटकते आया, तो हाँ, तो किसी को फेस ना करना पड़े और हर चीज़ें यहाँ पे फ्री में मिलती हैं।
जी, जी। वो किसी और को ना फेस करना पड़े। जी। सो ये हमको भी रास्ता दिखाया गया है इन्हीं के द्वारा। और जो खुद का आर्टिस्ट चैनल यूट्यूब पे बनाना है, वो?
देखो जैसे हर घर में हर बंदे के पास अपना घर होता है, अपना प्लॉट होता है, अपनी दुकान होती है ना, ये फ्यूचर है, आपको बनाना ही पड़ेगा।
जी।
आज नहीं तो कल आपको अपना यूट्यूब चैनल बनाना पड़ेगा। आप अपना यूट्यूब चैनल बनाइए, आपको कोई इशू आ रहा है तो आपको हेल्प करूंगा उस यूट्यूब चैनल बनाने में, उस यूट्यूब चैनल को वेरीफाई करने में भी हेल्प करूंगा।
ठीक है।
उसके लिए तीन गाने चाहिए होते हैं, आप तीन गाने डिस्ट्रीब्यूट करो, उसके बाद आपका चैनल भी वेरीफाई हो जाता है।
3 गाने रिलीज़ के बाद अपना
हाँ, उसके बाद अगर आपको चैनल की मैनेजमेंट भी चाहिए, अगर आप थोड़ा सा पॉकेट अलाउ करती है आपको, तो मैं आपको एक मैनेजर भी प्रोवाइड करवाऊंगा जो आपके लेबल को मैनेज करेगा, आपके आर्ट वर्क कैसे जाना चाहिए, क्या टैगिंग होनी चाहिए, क्या मतलब आपको हर चीज़ की सर्विस प्रोवाइड करा सकता हूँ मैं।
ओके। ठीक है, सही। हर चीज़ कुछ भी गाना बनने से प्रमोशन तक सब कुछ आप करवा के दे सकते हो।
प्रमोशन तक सब, हाँ, एक promotion company, online promotion company, सब ये मैं आपको बता रहा हूँ कि मेरी अपनी कंपनी है एफ वन डिजिटल, जहाँ से आपके गाने डिस्ट्रीब्यूट होंगे, डिजिटल सब आपका हम संभालेंगे।
जी। ओके। ओके और जो रेवेन्यू होता है, वो फिर आप आगे सबके
देखो रेवेन्यू हमारा एक ना डिस्ट्रीब्यूशन कॉन्ट्रैक्ट होता है।
देखो पैसा कमाना देखो मेन काम हम क्यों कर रहे हैं एंड ऑफ द डे ये म्यूज़िक से हमको पैसा आए, है ना? तो पैसा ही अगर हमको नहीं आ रहा, लोगों को यही नहीं पता कि पैसा कैसे आएगा गानों से। सो ये एक बहुत
तो सबसे बड़ी चीज़ ये है कि देखो आप सबसे पहले तो गाना बना क्यों रहे हैं? आप गाना बना रहे हैं अपने फेमस होने के लिए, और फेमस हो क्यों रहे हैं? पैसा कमाने के लिए। एंड तो यही है ना कि हमने अर्न करना है। वो अर्न कैसे करेंगे?
बिल्कुल।
अर्न करेंगे इन सब प्लेटफॉर्म के थ्रू।
सो, और इसमें ये भी है कि अगर हमने किसी कंपनी को दे दिया फिर तो हम I think हाँ।
नहीं, फिर हमारे को रॉयल्टी नहीं आएगी, फिर आपके पास सिर्फ एक ही रॉयल्टी रहती है। अगर आप सिंगर हैं तो आप उस रॉयल्टी को भूल जाओ, क्योंकि सिंगर की कोई रॉयल्टी नहीं होती। अगर आप लिरिसिस्ट हैं और म्यूजिक डायरेक्टर हैं तो आपको 25% रॉयल्टी आएगी एज ए पच्चीस पच्चीस परसेंट होती है, पच्चीस परसेंट लिरिसिस्ट के होते हैं, पच्चीस परसेंट पचास परसेंट कंपनी के होते हैं, पच्चीस परसेंट होते हैं, हुज अमाउंट हो जाती है धीरे धीरे जुड़ती जुड़ती, तो हाँ
जी, ठीक है। जी, जी। और बाकी 50% कंपनी का जाता है। ठीक है। हाँ, अगर आपके गाना हिट हो रहा है तो ऑब्वियस है कि रेवेन्यू ज़्यादा ही आएगा।
रेवेन्यू ज़्यादा ही आएगा।
बिल्कुल, बिल्कुल। तो IPRS सो इस पे भी अगर आपको
तो ये भी फ्री ऑफ कॉस्ट होता है IPRS भी, ये भी मैं आपको वेबसाइट का लिंक मैं दे दूंगा केपी, आपको आप डाल देना अपने यूट्यूब चैनल में, तो वो फ्री ऑफ कॉस्ट होता है।
जी, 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 सही है।
अगर उसकी भी कोई गाइडेंस चाहिए, आपको नहीं समझ आ रहा, वो भी मैं आपको नंबर दे दूंगा चंडीगढ़ हेड का, मुंबई हेड का, वो हेल्प करते हैं प्रॉपर, बहुत अच्छे इंसान हैं, उन जैसे लोग नहीं हैं, वो बहुत सब कुछ समझाएंगे आपके, आपके मदद कर रहे हैं इस टाइम।
जी। बिल्कुल, वो मदद कर रहे हैं इस टाइम पे लोगों की जो काम कर रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं, उनकी काफ़ी हेल्प कर रहे हैं।
आपका एक गाना भी आया ना तब भी आप रजिस्टर्ड कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि ना कि मेरा एक ही गाना है केपी के, हम मेरा एक ही गाना है मैं क्या करूंगा, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है।
जी, जी। जी।
आप एक गाने से भी कर सकते हैं, एक गाने से भी अपना चैनल बना सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं।
IPRS पे रजिस्टर कर सकते हैं हम, सही है। सो, कुछ आप अपनी तरफ से बताना चाहोगे लोगों को कि इस चीज़ पे काम करना चाहिए या ऐसा-ऐसा?
देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखो आप अगर एज ए लिरिसिस्ट है ना और आप किसी म्यूज़िक डायरेक्टर के साथ मिलकर गाने बना रहे हैं, दोनों आपने एक, एक बाउंडेशन होगी कि यार मैं मेरे पास इन्वेस्ट नहीं हो रहा, आप गाने बना रहे हैं, तो अब एक आप अपना खुद का यूट्यूब चैनल बनाइए और उस पर गाने डालते रहिए।
जी।
और डिस्ट्रीब्यूशन के लिए आपको कोई भी हेल्प चाहिए तो केपी के यूट्यूब चैनल के नीचे मेरा नंबर होगा, आप उस पर फ़ोन कर सकते हैं, मैं आपको हेल्प करूँगा।
बिल्कुल। सो आप वहाँ से भैया को कांटेक्ट कर सकते हो, है ना? सो बेसिकली आगे फ्यूचर यही है, हर बंदा अपना खुद का एक चैनल बना रहा है, लो लेबल्स पे डिपेंड नहीं कर रहे हैं, धोखाधड़ी बहुत होती है इन चीज़ों में।
पर अगर आपको अच्छे में इंसान मिल जाएंगे केपी तो फिर हाँ हाँ तो फिर वो हो जाता है।
हाँ, अच्छे इंसान हैं। बिल्कुल जी, बिल्कुल।
जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको बताया कि आपका गाना बन चुका है और आपको अ, सब कुछ रेडी है, सब कुछ, और आपको एक अच्छा लेबल चाहिए, तो मैं उस लेबल को आपका ना रिप्रेजेंट कर सकता हूँ।
जी, जी।
लोग इस चीज़ के भी चार्ज करते हैं, पर इसका भी कोई चार्ज नहीं होता। बस एक लेबल, लेबल को खुद अच्छा कंटेंट चाहिए। अगर आपके कंटेंट में दम है, है ना, वो कंटेंट अच्छा है, उस लेबल को पसंद आता है, वो लेबल अपना आपसे वो राइट्स ज़रूर ले लेगा उस चीज़ के, पर वो आपके लिए फ़ायदा है क्योंकि लेबल के पास बहुत सारे सब्सक्राइबर हैं, उससे गाना प्रमोट होता है।
बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ, एक है प्लेटफ़ॉर्म देते हैं।
हाँ, वो वो भी सारा कुछ करते हैं, सारे डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, सब कुछ करते हैं वो भी।
बिल्कुल। ठीक है जी। और
वो आपकी चॉइस है कि आपने गाना खुद करना है या लेबल को देना है।
ये जैसे कंपनियाँ जो करती हैं, जैसे डिस्ट्रोकिड, ट्यूनकोर, ये सब बाहर की कंपनियाँ हैं। जैसे अ, इनको हमने गाना दिया, एक ये साल का कुछ आई थिंक 9 या 20 डॉलर लेते हैं, 19 डॉलर लेते हैं कुछ, ठीक है?
उन्नीस डॉलर लेते हैं।
और उसके बाद इनका कुछ उसमें शेयर भी लेते हैं ये।
देखो शेयर तो ये वैसे बोलते हैं कि हंड्रेड परसेंट है, पर शेयर हर कोई रखता है।
इल हर कोई लेगा ये।
देखो ईमानदार तो इस दुनिया में दूध का धुला कोई भी नहीं है, तो वो आपको भी समझना पड़ेगा।
जी, जी। बिल्कुल। और
जब धीरे धीरे आप भी बड़े हो जाएंगे तो आपको धीरे धीरे बड़ी कंपनियां मिलने लग जाएगी और आपका जब गाना चल जाएगा तो आपके अच्छे पास अच्छे डिस्ट्रीब्यूटर भी आ जाते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन स्टार्टिंग का जो है ना नहीं आ रहा, तो उसके लिए हम बैठे ही हैं।
जी, जी। तो वो जो चीज़ें हैं उनको हर साल एक तो हमको रिन्यू करना पड़ेगा।
ऐसा कुछ तो नहीं है हमारे केस में?
नहीं, ऐसा कुछ भी ऐसा कुछ भी हिडन चार्जेस नहीं है, हमको चार्जेस नहीं है।
हम हमारा मतलब सब कुछ फ्री है, ऐसा कुछ नहीं है।
देखो हमारी जो कंपनी है, हमारी जो कंपनी है एफ वन डिजिटल ना, वो आपके सारे गाने को डिस्ट्रीब्यूट करके देगी।
देखो जो यहाँ पे बोला जा रहा है सिम सिंपल वैसा ही है, कुछ ऐसा कुछ
हाँ, एक जो शेयरिंग का है ना, वो आपका एटी ट्वेंटी या सेवेंटी थर्टी जो भी होगा ना, थोड़ा देखो मेहनत कर रहे हैं, लड़के रखे हुए हैं ऑफिस में, चालीस एम्प्लॉय हैं जो आपके गाने को संभाल रहे हैं, उनकी सैलरी हम कहाँ से निकालेंगे ना, उनके भी खर्चे हैं।
जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो आपका जो थर्टी परसेंट रेवेन्यू है वो हम रख रहे हैं, आपको सेवेंटी परसेंट रेवेन्यू दे रहे हैं।
मतलब वो कुछ वो वो भी सब आई थिंक सब लीगल पेपर वर्क होता है सब हाँ, सब कुछ ऐसा बिल्कुल, बिल्कुल।
सब हाँ, लीगल पेपर वर्क होता है, एक मेल के थ्रू हो जाता है अगर आप अभी स्टार्ट कर रहे हैं तो।
सो काफ़ी अच्छा है, कोई ऐसी आपको दिक्कत नहीं है।
देखो मैं चाहता हूँ कि ना आप, हाँ, हाँ, आप आर्टिस्ट बने और आप इंडिपेंडेंट आर्टिस्ट बने, आपके गाने खुद ही डिस्ट्रीब्यूट करें, खुद का यूट्यूब चैनल हो, आपको मज़ा आएगा करने में, आपको किसी को देने की ज़रूरत नहीं है।
हर कोई गाना अच्छे से आए।
अगर आप किसी को दे भी रहे हैं तब भी आपको एक हेल्प करने वाला एक मीडिएटर बंदा मिल जाता है, तो उसे आपको क्या चाहिए, है ना।
जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल भाई।
आप डायरेक्ट धक्के खा रहे हैं, आपको खाने से बचना पड़ेगा आपको। ये, ये वीडियो का मेरा हमारा मोटिव यही है कि आपको ना कहीं जाना ना पड़े, भटकना ना पड़े।
बिल्कुल, बिल्कुल।
मैं भी जाते जाते एक बात और कहना चाहूँगा कि जैसे फॉर एग्जांपल अगर किसी को, मैं अपने बारे में तो बता ही दिया, जैसे मैं एक आर्टिस्ट में करूँ, अगर आपने जैसे आप लिरिसिस्ट हैं और आप बहुत अच्छा लिखते हैं, है ना, और आपको एक अच्छा म्यूज़िक डायरेक्टर नहीं मिल पा रहा और आप लिरिक्स भेजिए केपी को, अगर वो लिरिक्स मुझे पसंद आते हैं, है ना, और मैं वो गाना आपको केपी से बनवा के दूंगा, सिंगर भी मैं दूंगा आपको ला के, तो आपको भटकना नहीं पड़ेगा।
जी। बिल्कुल। जी।
अगर एक आप अच्छे राइटर हैं तो, है ना, एक आप अच्छे सिंगर हैं और आपकी अच्छी वोकल है, आप वो वोकल अपनी गा के केपी को भेजिए, केपी मुझे सुनाएगा, अगर वो वोकल मुझे बहुत पसंद आएगी तो मैं आपका एक गाना फ्री ऑफ कॉस्ट बनवा के दूंगा।
जी, बिल्कुल।
तो इस वीडियो के माध्यम से हम ये बताना चाहते हैं कि हम एक एक गाना, एक लिरिसिस्ट को एक गाना और एक सिंगर को एक गाना फ्री ऑफ कॉस्ट देंगे।
बिल्कुल, बिल्कुल, सही है जी। सो आई थिंक काफ़ी कुछ हमने आज देखा कि और सुना भैया से कि कैसे गाना करना है, कैसे सारी चीज़ें देखनी है। And thank you so much भैया आपने इतना नॉलेजेबल ज्ञान दिया। आज की दुनिया में कोई किसी को सिखाता नहीं।
देखो
आई थिंक आपने काफ़ी कुछ अच्छी और बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ें लोगों को बताई हैं।
मैं केपी का चैनल पहले दिन से देखता आ रहा हूँ, ठीक है, और केपी दुनिया को बताना चाहता है कि म्यूज़िक कैसे बनता है।
जी।
देखो ज्ञान देना चाहिए, ज्ञान बांटने से ज़्यादा बढ़ता है, पता नहीं लोग इस चीज़ के क्यों चार्ज करते हैं।
बिल्कुल जी।
आपने केपी के जितने भी वीडियो देखी होगी उसने देखा होगा वो निस्वार्थ भावना से आपको बताता है। तो इन्होंने मेरे से बात करी कि म्यूज़िक डिस्ट्रीब्यूशन की जो प्रॉब्लम आ रही है, तो उसके लिए मेरे को उन्होंने कहा और मैंने कहा कि क्यों ना एक वीडियो बनाते हैं। अभी भी आपके कोई भी सवाल हो ना, आप बेझिझक कमेंट कर सकते हैं, केपी आपको हर सवाल का जवाब देगा कि कैसे चीज़ें कैसे सोल्व कर सकते हैं।
जी, जी। बिल्कुल। और वहाँ पे पाजी का डिस्क्रिप्शन में नंबर तो है ही, सो अगर आपको बाकी आप कांटेक्ट तो करोगे ही, सो आप उनसे कांटेक्ट करके आपको जो भी चीज़ें हैं आप डायरेक्टली उनसे पूछ सकते हैं एंड आपका सब कुछ सॉल्व हो जाएंगी Queries, है ना?
और जो लास्ट तक की वीडियो देख रहा है, अगर किसी ने अपना गाना बनवाना है, अपना गाना लिरिक्स म्यूज़िक चाहिए आपको, है ना, आप सिंगर बनना चाहते हैं, वीडियो प्रोजेक्ट, वो सब भी हम करवा के देते हैं। आपको केपी का म्यूज़िक देंगे, केपी के पास बहुत सारे लिरिसिस्ट हैं, वहाँ से गाने बने बनाए पड़े होते हैं केपी के पास, सुनो, आपको फिर डायरेक्टर से मिलवाएंगे, डायरेक्टर आपका शूट करेगा, आपका poster, online promotion company, label, ये सब चीज़ें भी आपकी हम करवा के दे देंगे, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है।
बिल्कुल। सो कुछ भी अगर आपको ए टू जेड कोई भी हेल्प चाहिए तो सारा, भले वो ऑडियो हो, वीडियो हो, है ना, प्रमोशंस हो, कोई भी चीज़ है, सब कुछ आपको हेल्प मिलेगी एंड आप कांटेक्ट करिए बस इनको, ठीक है जी।
Thank you ji, thank you so much आपके स्टूडियो में बुलाने के लिए।
नहीं नहीं जी, आप ही का स्टूडियो है, कोई दिक्कत नहीं है।
ये राज आपको बाद में खोलेंगे, लेकिन थैंक यू फॉर केपी के लिए।
जी जी। सो ठीक है जी, thank you so much, subscribe कर लीजिए एंड आज के लिए ठीक है जी, थैंक यू.